क्रिकेट में कहा जाता है कि कैचेस विन मैचेस, यानी कि अगर आप कैच पकड़ते हैं तो आप मैच को अपने काबू में कर सकते हैं, आप मैच जीत सकते हैं। लेकिन जिस तरीके से आज अफगानिस्तान की टीम ने मौके पर मौके गंवाए, यानी कि पाँच कैच उन्होंने ड्रॉप किए, पाँच पाँच कैच उन्होंने छोड़े, उसके बाद जिस तरीके से उस मौके को शानदार तरीके से भुनाया न्यूजीलैंड के बल्लेबाजों ने। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं आज जो मुकाबला हुआ वर्ल्ड कप के सोलहवें मैच का न्यूजीलैंड और अफगानिस्तान के बीच में। इस मैच में पूरी तरीके से आज अफगानिस्तान के पास सबसे बड़ा उलटफेर करने का मौका था और वो टीम चूक गई। 110 रन पर चार विकेट, उसके बाद जिस तरीके से टॉम लाथम और ग्लेन फिलिप्स के बीच में साझेदारी होती है एक सौ चौवालीस रनों की, उस साझेदारी ने अफगानिस्तान की टीम से पूरी मैच को छीन लिया और अपने निर्धारित 50 ओवरों में दो सौ अट्ठासी रनों का एक विशाल का स्कोर खड़ा किया। एक समय जब ये लग रहा था कि न्यूजीलैंड की टीम 200 रनों पर ऑल आउट हो जाएगी, क्योंकि आप ये समझ सकते हैं कि जिस तरीके से इस मैच में 110 रनों पर चार विकेट, उसके बाद उनके बल्लेबाज बचते हैं, क्योंकि आज इस मैच में आज केन विलियमसन जो उनके प्रॉपर कप्तान है वो भी नहीं खेल रहे थे, लेकिन उनकी जगह पर जब आज खेलने आए विलियंग, उन्होंने शानदार पारी खेली और चौंसठ बॉलों पर चौवन रनों की पारी खेली। वहीं अगर बात की जाए जिस तरीके से आज टॉम लाथम जो उनके विकेट कीपर हैं और कप्तान भी थे, उन्होंने अड़सठ रन बनाए और ग्लेन फिलिप्स, क्योंकि ग्लेन फिलिप्स मेरे भी एक फेवरेट खिलाड़ी हैं, उन्होंने भी इकहत्तर रनों की पारी खेली। ग्लेन फिलिप्स ये कहते हैं कि भैया जहां मन करे वहां बैटिंग करा लो और जहां मन करे वहां बॉलिंग करा लो। उन्होंने इस वर्ल्ड कप में तीन विकेट भी निकाले हैं। अगर वहीं बात की जाए तो रही का, रही कही जो कसर होती है उनके जो प्लेयर हैं मार्क चैंपियन ने भी उसके कसर निकाली और 12 बालों पर ताबड़तोड़ पच्चीस रन बनाए। यानी कि आप तौर, साफ तौर पे कह सकते हैं कि आज जो चेन्नई मैच खेला गया इसमें एक समय ये लग रहा था कि जो अफगानिस्तान की तिकड़ी है, स्पिन की तिकड़ी जो जिसमें मुजीबुर रहमान, rashidkhan, Mohammad नबी हैं, वो इस मैच में बड़ा उलटफेर कर सकते हैं। लेकिन अफगानिस्तान का टीम भाई साहब पूरी तरीके से चूक गई इस मैच में। और एक समय जब वो 200 रनों पर न्यूजीलैंड जैसी टीम को ऑल आउट कर सकते थे, वो ऑल आउट नहीं कर पाए। अगर बात की जाए तो अफगानिस्तान की तरफ से जिस तरीके से सबसे ज़्यादा विकेट लिए अमरजाई ने, उन्होंने दो सफलता अपने नाम की, नबीउल हक ने अपने नाम दो सफलताएं हासिल की और rashidkhan और मुजीब को एक सफलता मिली। लेकिन जिस तरीके से जब अफगानिस्तान की टीम बैटिंग करने आती है, जो उनका बहुत ही निराशाजनक प्रदर्शन रहा, उनकी तरफ से सबसे ज़्यादा रन बनाए रहमत शाह ने छत्तीस रन। सबको सबसे ज़्यादा उम्मीद थी रहमतुल्लाह गुरबाज से, जो कि इस समय शानदार फॉर्म में चल रहे हैं और चौके चौकों की बरसात कर रहे हैं। लेकिन आप अगर उठाकर देखेंगे जिस तरीके से रहमतुल्लाह गुरबाज का जो प्रदर्शन है, यानी कि टारगेट को चेज करते हुए 200 बॉलों में मात्र 80 रन बनाए हैं और वो जल्दी चलते बने मात्र 11 रन बनाकर, और 11 रन बनाने के लिए उन्होंने इक्कीस गेंदों का सामना किया। उनके साथ आए थे उनके ओपनर इब्राहिम जारदान, उन्होंने भी मात्र 15 बॉलों पर 14 रन बनाए।
लेकिन आप साफ तौर से ये भी कह सकते हैं कि जिस तरीके से आज टॉम लाथम ने ब्रैंडन मैकुलम के रिकॉर्ड की से बराबरी की, यानी कि ब्रैंडन मैकुलम वर्ल्ड कप में तीन अर्धशतक लगा चुके थे और आज वहीं पर टॉम लाथम ने भी तीन अर्धशतक लगाकर उनके रिकॉर्ड की साझेदारी की। अगर बात की जाए जिस तरीके से आज भाई साहब न्यूजीलैंड की जो खतरनाक गेंदबाजी रही, यानी कि उनके सबसे प्रमुख गेंदबाज ट्रेंट बोल्ट ने सात ओवर में एक मटन फेंक कर अट्ठारह रन देकर दो विकेट अपने नाम किया। लॉकी फर्गूसन, जिसके नाम से हर कोई टीम, हर कोई बल्लेबाज थर्राता है, कांपता है, उन्होंने भी आज इस मैच में सात ओवर में एक रन, एक विकेट, यानी कि सात ओवर में एक रन के साथ उन्नीस रन देकर तीन विकेट अपने नाम किए। यानी कि पूरी टीम की जो ओवरऑल प्रदर्शन रही वो काफ़ी अच्छी रही। वहीं अगर बात की जाए अफगानिस्तान की टीम की, उनकी जो प्रदर्शन रहा वो वाकई में काफ़ी निराशाजनक रहा। जिस तरीके से उन्होंने पाँच मौके गंवाए, यानी कि पाँच कैच छोड़े। चाहे हम बात करें कप्तान शाहिदी की, चाहे हम बात करें मोहम्मद नबी की, चाहे हम बात करें मुजीबुर रहमान की, सब ने कैच छोड़े और इस मैच को पूरी तरीके से जीतते हुए भी वो मैच को हार गए। वहीं पर रचित रविंद्रा, जो उनके प्रॉपर गेंदबाज भी नहीं है और गेंदबाजी भी करते हैं, उन्होंने पाँच ओवर में चौंतीस रन देकर एक सफलता अपने नाम की। फिलहाल इस मैच में बड़ा उलटफेर रहने से बच गया। जिस तरीके से कल नीदरलैंड की टीम ने साउथ अफ्रीका को हराया था, तो ऐसा आज उम्मीद की जा रही थी कि इस मैच में आज न्यूजीलैंड को उस स्पिनर पिच पर अफगानिस्तान की टीम बड़ा मात देगी। लेकिन जो कल का सबसे बड़ा मुकाबला है, आपको अपडेट करा दें, वो मुकाबला भारत और बांग्लादेश के बीच में है। उस मैच में कौन जीतेगा आप कमेंट कर कर हमको जरूर बताइएगा। फिलहाल वर्ल्ड कप की पल पल की अपडेट के लिए आप बने रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।